जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर SSC CHSL भर्ती 2023 को लेकर बड़ी अपडेट है। जी हाँ, combined higher secondary ten plus two level examination की जो आपके स्कोर कार्ड है वो जारी कर दिए गए हैं और यहाँ पर जो आपकी फाइनल आंसर की है वो भी यहाँ पर जो है जारी कर दी गई है। तो कैसे आप अपना स्कोर कार्ड चेक करेंगे, अपने नॉर्मलाइजेशन नंबर आप चेक कर पाएंगे, है ना। साथ में पूरा प्रोसेस मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, है ना। तो यहाँ पर आप आएंगे एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर। आज देख पा रहे होगे सत्रह तारीख को दो नोटिस जारी किए गए हैं। अब यहाँ पर आप पहला नोटिस को देख पा रहे होगे, इन्होंने बोला है combined higher secondary ten plus two level examination 2023 tier 1, ठीक है, uploading final answer key along with question paper and marks record. यानी आप लोगों के जो फाइनल आंसर की है वो जो क्वेश्चंस पर ऑब्जेक्शन किए गए थे वो सही करके फाइनल आंसर की आपकी आ चुकी है, तो आप फाइनल आंसर की भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक नोटिस है जो कि S S C C J C H S L की रिकॉर्डिंग नहीं है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। अब इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो पीडीएफ आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे ये आप लोगों का फाइनल आंसर की का पीडीएफ है और इसमें आपको नीचे लिंक दिया हुआ है, ठीक है, ये लिंक दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपनी फाइनल आंसर की चेक कर सकते हैं, ठीक है। यूज़र आईडी आपको अपनी डालना है और पासवर्ड डालना है, ठीक है। सेम प्रोसेस है जिससे पहले जैसे आपने देखे थे उसी तरीके से। ये तो हो गई बात आपके आंसर की, फाइनल आंसर की की। अब बात आती है आपके मार्क्स आप कैसे चेक करेंगे, नॉर्मलाइजेशन स्कोर आप कैसे चेक करेंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे आप लोगों को आना है एसएससी के ऑफिशियली वेबसाइट पर, सेम प्रोसेस रहेगा, होम पेज आपको दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन आता है जिसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर है ना, और आपका पासवर्ड और आपका कैप्चा डालना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है इसको लॉगिन कर लेंगे, जैसे कि मैंने इसको लॉगिन कर रखा है। अब जैसे कि मैं इसको लॉग आउट कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके का पेज आपके पास आएगा लॉगिन वाला, इसमें आप रजिस्ट्रेशन आईडी और अपना पासवर्ड यहाँ पर मेंशन कर देंगे, ठीक है। पासवर्ड क्या है वो आपको पता होगा, डेट ऑफ बर्थ पासवर्ड नहीं रहती, काफ़ी लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं कि इसका पासवर्ड क्या है, ठीक है। तो एक बार अच्छे से फॉरगेट करके जो है अपना पासवर्ड फाइंड कर लीजिएगा ताकि बार बार आप लोगों को ये दिक्कत ना हो। कैप्चा डाल दिए है और यहाँ पर लॉगिन कर देते हैं। अब लॉगिन कर दिए तो देखिए यहाँ पर आप लोगों के सामने ये पेज आएगा, इसमें चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। इसमें आपका नोटिफिकेशन है, एप्लीकेशन हिस्ट्री है, मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन और रिजल्ट और मार्क्स दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन दिया है रिजल्ट और मार्क्स वाला, इस पर आपको आना है, ठीक। इस पर आप आएंगे, इस पर क्लिक कर लेंगे। अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये पेज आपके सामने आ चुका है, ठीक है। रिजल्ट एंड मार्क्स वाला जो ऑप्शन है वो आ चुका है और यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट करना अपना एग्जामिनेशन। फिलहाल SSC CHSL का ही जो है यहाँ पर ऑप्शन है, देख पा रहे होगे, है ना, combined higher secondary ten plus two level examination, इस पर आप सिलेक्ट कर लिए। यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो ऑलरेडी आएगा, इसमें आपको कुछ भी एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। उसके बाद सिंपल सा आपका सबमिट वाला जो बटन है वो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो फाइनल आंसर की है, सॉरी फाइनल जो मार्क्स है, रॉ मार्क्स नॉर्मलाइजेशन होके कितने नंबर बढ़े हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को बता दी जाएगी, ठीक है। अब मैंने इसका फॉर्म नहीं फिलअप किया था तो मैं यहाँ पर आगे का प्रोसेस नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। तो ये यहाँ तक आप लोगों को पता है किस तरीके से करना है, मैंने बता दिया। फाइनली आप नंबर देख सकते हैं और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।